नमस्कार, आप सभी का Study4Goals में स्वागत है। तो आज क्लास में हम यहाँ पर जो आपके पीजीटी और जो लैब में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर के, ठीक है, उनको हम यहाँ पर देखने वाले हैं जो कि 2023 में आपके पूछे गए थे। उनके सारे क्वेश्चन यहाँ पे कंपाइल करके लाए गए हैं, ठीक ठीक है। तो उनको हम एक एक करके देखेंगे और इसमें हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, इसमें हम चीज़ों को क्विक रिवीजन के साथ देखेंगे, ठीक है। साथ ही साथ इसमें जो रैपिड फायर तरह से होता है वो चीज़ें हम यहाँ पर देखने वाले हैं, क्योंकि आप लोगों को जब मैं डिटेल में बताता हूँ ना तो ज़्यादा लोगों को पसंद नहीं आता है। लेकिन मेरी बात मानिए, अगर मैं जब भी डिटेल में बताता हूँ ना तो वो आपको कहीं ना कहीं एग्जाम में क्लिक करेगा, इस तरह से रिवाइज होता है। लेकिन हालांकि मैं यहाँ पर रैपिड तरह से ला रहा हूँ तो वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। चलिए सबसे पहले मैं बता दूँ आप लोगों को कि हमारे द्वारा यहाँ पर जो झारखंड की बुक है वो लाई गई है, ठीक है, जिसमें आपको 40 क्वेश्चन के यहाँ Practice Set दिए जाएंगे जो कि JSSC के सी-, मतलब सिलेबस पर आधारित है। उसके अलावा जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है वो भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है। खोरठा के लिए भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है, अ, बुक, तो वो भी आप जाकर अपने नज़दीकी जो स्टोर है वहाँ से परचेज कर सकते हैं, ठीक है। बात करें क्वेश्चन के बारे में तो सबसे पहला हमारा जो क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं कि दुनिया भर में लाखों लोगों को जोड़ने वाला कंप्यूटर का विशाल नेटवर्क क्या कहलाता है, ठीक है। आपसे यहाँ पर पूछ रहा है कि the vast networks of the computer that connects millions of the, uh, people world wide is called, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों को जोड़ता है उसे क्या कहते हैं, हाइपरटेक्स्ट, ईथरनेट, और यहाँ पर है आपका सॉफ्टवेयर, और यहाँ पर है, अ, फोर्थ ऑप्शन आपका इंटरनेट। तो बात करें यहाँ पर सबसे बड़ा जो नेटवर्क हो जाता है वो सबसे ज़्यादा लोगों जो कनेक्ट करता है उसे हम इंटरनेट कहते हैं। तो हमारा फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा, जिसे हम नेटवर्क्स ऑफ नेटवर्क कहते हैं, ठीक है। ये भी आपको ध्यान में रखना होगा, ये भी आपसे पूछ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। वैसे मैं बता दूं कि इंटरनेट के फादर कौन हो जाएंगे, फादर वेंट, ठीक है सर, ठीक है, आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट हमारा है कि डेटाबेस में आंतरिक स्कीम को निर्दिष्ट करने के लिए के लिए उपयोग किए जाने वाले लैंग्वेज के रूप में परिभाषित किया जाता है। Is defined as a language used to specify the internet scheme in the database. तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा, इसमें जो ऑप्शन दिए गए हैं, जिसके फर्स्ट ऑप्शन है आपका यहाँ पर view definition language, data definition language, data manipulation language और स्टोरेज डेफिनेशन लैंग्वेज। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन डी हो जाएगा, जिसे हम स्टोरेज डेफिनेशन लैंग्वेज के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि every computer connects to a internet is identified by a. Internet से जुड़े प्रत्येक कंप्यूटर, जो भी छोटे छोटे कंप्यूटर होते हैं वो कनेक्ट होते हैं, ये पहचान किसके द्वारा की जाती है। तो यहाँ पे आपके ऑप्शंस हैं MAC, memory address, email address और आईपी एड्रेस। तो जो यूनिक आईडी होता है किसी भी कंप्यूटर का उसे हम आईपी एड्रेस के नाम से जानते हैं, जिसका मतलब होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है, ये चीज़ें हम इस नाम से जानते हैं। नेक्स्ट हमारा है फोर्थ नंबर का क्वेश्चन कि क्रोम में एक नई इकोग्निटो वीडियो खोलने के लिए निम्न में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है। तो आपके ऑप्शन है which of the following keyboard shortcut key use to open a new incognito window in Chrome. तो आपके ऑप्शन है यहाँ पे control plus shift plus C, control plus N, control plus C और control plus shift plus N. तो यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो डी हो जाएगा। Control plus shift plus N से हम इकोग्निटो जो मोड होता है उसे हम यहाँ पर ओपन कर सकते हैं, जिसके जरिए हम जो चीज़ सर्च करते हैं ना वो चीज़ें वहाँ पर हिस्ट्री के तौर पे नहीं दिखाई जाती है। न्यू से हम न्यू फाइल को ओपन कर सकते हैं, सी कंट्रोल प्लस सी से कॉपी कर सकते हैं। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि converts the assembly language into मशीनी लैंग्वेज। मतलब आपसे पूछ रहा है कि असेंबली लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में परिवर्तित करती है। आपके ऑप्शन है compiler, interpreter, assembler, both compiler and interpreter. तो यहाँ पे जो आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा वो सी हो जाएगा, असेंबलर। असेंबलर क्या करता है कि जो असेंबली लैंग्वेज होता है उसे मशीनी लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। कंपाइलर क्या करता है तो वो हाई लेवल लैंग्वेज को होता है, सो यहाँ पर मशीनी लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, ठीक है। इंटरप्रेटर क्या करेगा कि एक एक लाइन को यहाँ पर ट्रांसलेट करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट हमारा है सिक्स नंबर का, ऑपरेटिंग सिस्टम एक सॉफ्टवेयर है। The operating system is an software. तो किस टाइप का सॉफ्टवेयर है? एप्लीकेशन, फर्मवेयर, पैकेज और सिस्टम। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन डी हो जाएगा, सिस्टम सॉफ्टवेयर है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होता है? जो हम पर्सनल यूज के लिए बना-, बनवाते हैं, मतलब कि जो चीज़ें हम जैसे अभी जिस पर मैं आ, मतलब आप YouTube पर जो वीडियो देख रहे हो ये वो कैसा सॉफ्टवेयर है? वो एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, और YouTube जिसके थ्रू चल रहा है वो आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर हो जाएगा। नेक्स्ट हम आते हैं, टोपोलॉजी सभी उपकरणों को दोनों सिरों पर टर्मिनेटर के साथ जोड़ने के लिए एक सामान्य बैकबोन का उपयोग करती है। Topology uses a common backbone to connect all devices with the terminators at both ends. मतलब कि दोनों यहाँ पर दोनों सिरों पर यहाँ पर अटैच किया जाएगा और बीच में इस तरह से कंप्यूटर को अटैच कर दिया जाएगा। तो इसे हम क्या कहते हैं? बस टोपोलॉजी के नाम से हम जानते हैं। इसका राइट ऑप्शन यहाँ हो जाएगा C, bus topology. Ring topology में क्या होता है तो ऐसे सर्कल होता है और इससे चारों तरफ कंप्यूटर अटैच होते हैं। अच्छा, बस टोपोलॉजी, रिंग टोपोलॉजी में प्रॉब्लम क्या होता है कि जैसे यहाँ पर सर्किट हुआ ना या फिर यहाँ पे, तो दोनों ये बाकी सारे नेटवर्क्स फेल हो जाते हैं। स्टार में एक हब से कनेक्ट होता है, ठीक है, यहाँ पर हब होता है और इस तरह से कंप्यूटर चारों तरफ कनेक्ट होते हैं, ठीक है। मेश में सब ही अलग-अलग, अ, मतलब कि इंडिविजुअली कर सकते हैं तो कनेक्ट होते हैं। एट पे आते हैं तो एट हमारा है कंपाइलर और इंटरप्रेटर के एक प्रकार होते हैं। Compiler and interpreter are types of A language translator, B flow chart, C loader and linker और डी आपका एल्गोरिथम। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन ए हो जाएगा, जिसे हम लैंग्वेज और ट्रांसलेटर के नाम से जानते हैं, ठीक है। साथ ही साथ इसमें क्या आ जाएगा, एक तो कंपाइलर हो गया, इंटरप्रेटर हो गया और एक असेंबलर का भी नाम इसमें आप ऐड कर लोगे, ठीक है। नेक्स्ट हम आते हैं, which of the following is और आर एन एक्सटर्नल हार्डवेयर, मतलब इसमें से आपसे पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा एक बाहरी हार्डवेयर है। आपका ऑप्शन है प्रिंटर, प्रिंटर और सबसे पहले मैं बताऊँ कि हार्डवेयर क्या होता है, तो जिसे हम फिजिकली टच कर सकते हैं या फिर टेंजिबल जो होता है, ठीक है, उसे हम कहते हैं हार्डवेयर। तो यहाँ पर प्रिंटर हो गया, बी ऑप्शन है all of the options, C option है यूएसबी ड्राइव और डी ऑप्शन है माउस। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन बी हो जाएगा, क्योंकि ये सारे के सारे यहाँ पर आपके हार्डवेयर ड्राइव हो जाएंगे। टेंथ नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, एक हज़ार गीगाबाइट्स लगभग एक के बराबर होती हैं। One thousand gigabytes is approximately equal to कितना होता है, किलोबाइट, पेटाबाइट, टेराबाइट और मेगाबाइट। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर सी हो जाएगा, टेराबाइट के बराबर होता है वन थाउजेंड। लेकिन यहाँ पर होना चाहिए था वन थाउजेंड जबकि एक हज़ार चौबीस, ठीक है, जी बी बराबर होना चाहिए था इस तरह से, क्योंकि एक हज़ार हालांकि होता नहीं है, और कंप्यूटर के मामले में पूछे तो यहाँ पर एक हज़ार चौबीस ही होगा, ठीक है, यहाँ पर सी ऑप्शन सही हो जाएगा। वैसे मैं बता दूं कि आपको याद रखना होगा कि four bit, four bit is equal to one nibble और eight bit is equal to one byte, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम आते हैं यहाँ पे, सबसे पहले बता दूं कि आप डेढ़ सौ क्वेश्चन का जो पेपर थ्री का टेस्ट है वो एवरी संडे हमारे जो ऐप है उस पर जाकर दे सकते हैं। आप ऐप को प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पर आप देख दे सकते हैं और आपको पता चल जाएगा कि आपका जो रैंक है वो आपका ग्लोबल रैंक कितना आ रहा है, मतलब जितने लोग दे रहे हैं उनमें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, किसी वर्ड डॉक्यूमेंट में चयनित टेक्स्ट को कॉपी करने के लिए उपयोग किया जा सकता है। You can use to copy select text in a Word document. तो आपके ऑप्शन हैं shift plus C, control plus S, shift plus S और कंट्रोल प्लस सी। तो राइट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, कंट्रोल प्लस सी का यहाँ पर यूज किया जाता है किसी चीज़ को, किसी टेक्स्ट को यहाँ पर कॉपी करने के लिए। देख रहे हैं ना किस तरह के क्वेश्चन आते हैं, ज़्यादा हार्ड नहीं आते हैं, आपको सिर्फ पढ़ने की ज़रूरत है। बारह नंबर का क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, एम एस ऑफिस की वह सुविधा जो निश्चित अंतराल के बाद डॉक्यूमेंट को स्वचालित रूप से सहेजती है वह कहलाती है। A feature of M S Office that saves the document automatically after a certain interval is called. तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन है ए है आपका सेव और बी आपका ऑटो सेव, सी आपका है सेव एज और डी आपका है बैकअप। अगर बात करें यहाँ पर बोल रहा है कि स्वचालित रूप से, मतलब कि ऑटोमेटिकली, यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? ऑटो सेव, मतलब कि खुद से ही सेव कर देगा। सेव एज के लिए यहाँ पर हम ए ट्वेल्व का यूज करते हैं, ठीक है। सेव कहाँ मिलता है? तो फाइल में जाने पर हमको सेव का ऑप्शन मिल जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि एम एस एक्सेल की विशेषता डेटा की एक श्रृंखला को शीघ्रता से पूरा करती है। The feature of M S Excel quickly completes a series of a data. आपके ऑप्शन है A auto complete, B auto fill, C fill handle और डी आपका है सॉर्टिंग। तो यहाँ पर आपसे जो पूछ रहा है उसमें आपका ऑटो फिल हो जाएगा, ठीक है। The feature of M S Excel quickly complete a series of data, मतलब कि अगर खुद से कंप्लीट करना, जैसे कि मैं एग्जांपल दूँ, जैसे इस तरह से रहता है बॉक्स, ऊपर कॉलम रहता है, यहाँ पर रो रहता है, ठीक है, इस तरह से मैंने वन यहाँ पे टू लिखा या थ्री और दोनों को ऐड किया, इक्वल लगाकर सम लगाकर, और मैंने A one call comma B one लगा दिया इस तरह से। और जब मैं इसे इस कोने पर एक लाइन लगा रहता है, उसे मैं जब यहाँ तक खींचूंगा ना तो ये ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा। फोर्टीन है, किस पीढ़ी के कंप्यूटर ने ट्रांजिस्टर के स्थान पर आईसी, ठीक है, इंटीग्रेटेड सर्किट का उपयोग शुरू किया? Which generation of the computers introduce the use of IC in a place of transistor. ये आपका फर्स्ट ऑप्शन है ए फर्स्ट, सेकेंड ऑप्शन में यहाँ पे second generation, third third option में थर्ड जनरेशन, फोर्थ ऑप्शन में फिफ्थ जनरेशन। तो आपका यहाँ पर राइट ऑप्शन हो जाएगा। जैसे कि मैं बात करूँ कि आईसी के बारे में बात कर रहे हैं तो सबसे पहले जनरेशन में आपका यूज किया जाता है वैक्यूम ट्यूब, सेकेंड जनरेशन में ट्रांजिस्टर और थर्ड जनरेशन में आईसी चिप। तो हमारा यहाँ पर जो सी ऑप्शन है वह सही हो जाएगा। फोर्थ ऑप्शन में माइक्रो प्रोसेसर और आपका अगर मैं बात करूँ अभी फिफ्थ जनरेशन एक तरह से बोल सकते हैं, तो इसमें यूज किया गया है very large scale integrated circuit, ठीक है, इस तरह से आप याद कर सकते हो। फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन है, विंडोज में न्यूनतम अनुप्रयोग कहाँ रहते हैं, ठीक है। Where do minimised application reside in a Windows. जैसे कि कंप्यूटर के सामने इस तरह का स्क्रीन आपको खुला दिखता होगा, ठीक है, उसमें आपने देखा होगा कि जब भी आप जैसे ये कोई एक और इसके अंदर खुला है, ठीक है, ये आपका बॉक्स हो गया, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये कंप्यूटर हो गया, ये मैंने कंप्यूटर बनाया है और ये आपका कोई पेज खुला है, तो यहाँ पर कुछ रहते हैं, जैसे एक मिनिमाइज रहता है, एक मैक्सिमाइज रहता है, एक कट रहता है। तो जब भी आप मिनिमाइज करोगे तो ये नीचे एक टास्क, यहाँ पे टास्क बार बन रहता है, ठीक है, क्या बन रहता है, टास्क बार। तो वहीं पर यहाँ पर आकर ये चीज़ें अटैच हो जाती हैं। तो इसे हम कहाँ पर अटैच हो जाती हैं, तो ये टास्क बार में आकर अटैच हो जाती हैं। माई कंप्यूटर क्या होता है, तो सारे फाइल के जो एक कलेक्शन होता है उसे माई कंप्यूटर कहते हैं। माई डॉक्यूमेंट जो आपने सेव किया है और रिसेंट डॉक्यूमेंट जो आपने अभी अभी देखा है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि एक वेबसाइट के फ्रंट पेज और मेन पेज को कहा जाता है, जो कि सबसे पहला पेज होता है उसे हम क्या बोलते हैं। आपका ऑप्शन है A about page, B contact page, C home page और डी आपका ब्लॉग पेज। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन जो मैं बात करूँ यहाँ पर सी हो जाएगा, होम पेज बोलते हैं। जो फर्स्ट पेज होता है उसे हम क्या बोलते हैं, फर्स्ट पेज को होम पेज बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ ब्लॉग पेज होता है, जैसे कि आपने कोई न्यूज़ वगैरह देखते होंगे आप किसी साइट को खोलकर, तो उसमें जो ब्लॉग लिखा होता है उसे ब्लॉग पेज बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम आते हैं सेवेंटीन नंबर का क्वेश्चन है, किसी फोल्डर में वे ईमेल संदेश हैं जिन्हें आपने लिखना शुरू किया है और तक भेजना बाकी है। जैसे कि आपने क्या किया कि आपने लिखना तो स्टार्ट कर दिया, ठीक है, आपने लिखा लेकिन आप उसे बैक कर दिए और वहाँ पर वो रह गया, आपने उसे सेंड नहीं किया। तो आपके ऑप्शन है inbox, sent items, address box और ड्राफ्ट्स। तो इसे हम ड्राफ्ट्स के नाम से जानते हैं, जिसे हमने लिखा है लेकिन अभी तक सेंड नहीं किया है। इनबॉक्स क्या होता है, जहाँ पर सारे मैसेज आते हैं और वहाँ पर सेव हो जाते हैं। इस तरह से आप समझ सकते हो। अगर आपको चीज़ें नहीं समझ में आ रही होंगी इसका मतलब कि आपने क्लास नहीं की होगी, पढ़ी नहीं होगी, इसी चलते आपको समझ नहीं आ रहा होगा, ठीक है। क्योंकि जैसे कि आप ईमेल में देखते होगे ना तो एक छोटा सा यहाँ पर इस तरह से बना रहता है, और जब आप उस पर क्लिक करते हो ना तो वहाँ पर ईमेल लिखने के लिए आ जाता है। जब आप उसे बैक कर देते हो तो एक देखते होंगे आप जब भी अपने ईमेल में जाओ और इस तरह से आप करो, क्या करो तुम ये भी कर सकते हो कि जैसे आप यहाँ पर गए और यहाँ पर जाने के बाद आपने लिखना स्टार्ट कर दिया और बैक कर दो, और आपको देखिए दिखेगा वहाँ पर कि रेड डॉट से ड्राफ्ट लिखा हुआ आ रहा है, मतलब कि आपने लिखा है लेकिन अभी तक छोड़ दिया, उसे सेंड नहीं किया है या फिर उसे आपने इरेज नहीं किया है। जब आप उसे हटा दोगे या कहीं भेज दोगे तो आप ऑटोमेटिकली अपने आप वहाँ से हट जाएगा, ठीक है। यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा। एटी नंबर की बात करें तो दो या उससे अधिक डिवाइस कनेक्शन में एक लिंक को साझा करती है। जैसे आपका ऑप्शन है point to point, B option है यूनी पॉइंट, डी ऑप्शन है, सॉरी सी ऑप्शन है मल्टी पॉइंट्स और डी ऑप्शन है यहाँ पर प्राइमरी। तो आपके यहाँ पर जो ऑप्शन है उसमें से आपका यहाँ पर सी ऑप्शन सही हो जाएगा, जिसे हम बोलेंगे मल्टी पॉइंट। क्या बोला कि टू और more device share a single link, मतलब कि दो से ज़्यादा जब हम लिंक सेंड करते हैं एक सिंगल लिंक के जरिए, मतलब दो डिवाइस में सिंगल लिंक के जरिए जब हम सेंड करते हैं तो उसे हम मल्टी पॉइंट बोलते हैं, ठीक है। इससे नाम से ही पता चल रहा है कि आप ऐसे भी एलिमिनेट कर सकते हो, पॉइंट टू पॉइंट होगा नहीं, क्योंकि पॉइंट टू पॉइंट करने का मतलब है कि एक से एक, और यूनी पॉइंट का मतलब सिर्फ एक के लिए, और ऐसे तो आपको पता ही चल ही जाएगा। तो इस तरह से आप एलिमिनेट कर सकते हो। नाइनटीन नंबर का क्वेश्चन है कि आपका कि एक प्रयोगात्मक कंप्यूटर नेटवर्क और इंटरनेट का अग्रदूत था, ठीक है। तो आपको यहाँ यहाँ पर बोला गया है कि जैसे कि an experimental computer networks was the forerunner of the internet? मतलब कि इंटरनेट तो जो, जो था उसका सबसे पहला जो पीढ़ी था उसे हम क्या नाम से जानते हैं? तो यहाँ पर आपके ऑप्शन हैं अर्पानेट, N S F, N S A और पेंटागन। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन ए हो जाएगा, जिसे हम अर्पानेट के नाम से जानते हैं, जिसे 1969 में सबसे पहली बार अमेरिका के द्वारा बनाया गया था। ठीक है, आप इसे याद कर सकते हो। नेक्स्ट हम आते हैं बीस नंबर का क्वेश्चन है कि कौन सा सामान्य रूप से बहुमानी निर्भरताओं पर आधारित होता है? Which of the normal forms is based on the multi valued dependencies. तो आपके ऑप्शंस हैं first norm form, second norm form और थर्ड ऑप्शन है थर्ड नॉर्मल फॉर्म्स और फोर्थ ऑप्शन है फोर्थ नॉर्मल फॉर्म। तो बात करें यहाँ पर सबसे इसमें जो चीज़ें बताई गई उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर फर्स्ट नॉर्म फॉर्म हो जाएगा, क्योंकि इसमें बोला है कि नॉर्मल फॉर्म में, नॉर्मल फॉर्म में रहता है और मल्टी वैल्यूड डिपेंडेंसी बताता है। तो यहाँ पर आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट हमारा है कि सी प्रोग्रामिंग में पॉइंटर नोटेशन के आधार पर किसी एरे से पांचवें तत्व तक कैसे पहुंचा जा सकता है? तो आपका ऑप्शन है ए और बी और यहाँ पर सी और डी, यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें से बताना कि कौन सा इसमें से सही होगा। ठीक है, तो जैसे कि मैं बात करूँ यहाँ पर जो डी ऑप्शन है वो यहाँ पर सही हो जाएगा। हम सबसे पहले क्या करेंगे कि एक यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन का एस टी का साइन लगाएंगे। उसके बाद आपको एक चीज़ ध्यान रखना होगा कि जब भी हम ऐसे प्रोग्रामिंग में यूज करते हैं उसमें ब्रैकेट डालना बहुत ज़रूरी होता है और एरे प्लस फाइव लगाएंगे तो इस तरह से हम इस चीज़ को एक्सेस कर सकते हैं। ट्वेंटी टू नंबर का है कि फाइलों की प्रतियों को स्थानांतरित करने के लिए इंटरनेट पर एक मानक उपकरण है। Is a standard tool on the internet for the transforming copies of the file. जैसे कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है F T P, I P, H T P और P O P. F T P का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? File transfer protocol, internet protocol I P का, एच टी टी पी का हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल और पी ओ पी का पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल। इसमें बोल रहा है कि फाइल को हम ट्रांसफ़र करना है। तो मैंने एक क्लास में बताई थी कि उसमें क्या करना होता है कि आपने प्रीवियस एक दो वीडियो देखी होगी यूट्यूब पर, तो उसमें मैंने बताया था कि फाइल को अगर ट्रांसफ़र करना है तो हमें एफ टी पी का प्रयोग करना पड़ता है। किसका? एफ टी पी का। I P और टी सी पी क्या होता है तो प्रोटोकॉल फॉलो करता है जो इंटरनेट यूज करता है। एच टी टी पी क्या करता है तो टेक्स्ट को वहाँ पर प्रोवाइड करता है। जो भी हम टेक्स्ट देखते हैं ना, ऐसे एच टी टी पी करके लिखा होता है, फिर स्लैश रहता है, फिर आगे सारा यू आर एल का जो लिंक रहता है इसके जरिए लिंक होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन ये हो जाएगा एफ टी पी। नेक्स्ट हमारा है ट्वेंटी थर्ड नंबर का कि एम एस एक्सेल में निम्नलिखित में से किसमें एक या उससे अधिक वर्कशीट होता है। In M S Excel which of the following contains one or more worksheets? Workbook, active cell, blank book और टेम्पलेट। टेम्पलेट होना चाहिए था, ठीक है।
टेम्पलेट। तो इसमें आपका हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन वर्क बुक। देखिए आपको समझना होगा कि सेल क्या होता है। कॉलम और रो का इंटरसेक्शन के बाद जो एक इस तरह का बॉक्स बनता है उसे हम क्या बोलते हैं, सेल। और यही बहुत सारे जब सेल मतलब ऐसे बनेंगे, बहुत सारे जब कनेक्ट होंगे तो उसे उसे हम क्या बोलेंगे, वर्कशीट बोलेंगे, जिसमें बहुत सारे सेल हो जाएंगे। इसे हम क्या बोलेंगे, वर्कशीट। और कलेक्शन ऑफ वर्कशीट को हम बोलते हैं वर्कबुक। क्या बोलते हैं, वर्कबुक। ठीक है, तो आपको इस तरह से ध्यान रखना होगा। जब रो और कॉलम इंटरसेक्ट करेंगे और एक सेल बनेगा तो उसे हम बोलेंगे सेल, मतलब एक बॉक्स बनेगा। और बहुत सारे जब रो और कॉलम इंटरसेक्ट कर कर एक पूरा इस तरह से सेल बनाएंगे तो उसे हम क्या बोलेंगे, वर्कशीट। और, और कलेक्शन ऑफ वर्कशीट को क्या बोलेंगे, वर्क बुक बोलेंगे। ठीक है, ट्वेंटी फोर्थ नंबर पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक वेब ब्राउज़र है। अब कुछ लोगों को यहाँ पर एक दिक्कत होता है कि गूगल जैसे क्या है और यहाँ पर क्रोम क्या है। तो गूगल एक क्या है, सर्च इंजन है और क्रोम आपका ब्राउज़र है। सर्च इंजन कहने का मतलब है कि जो डायरेक्टली चीज़ें हमें दिखाती हैं, और ब्राउज़र क्या होता है कि जिसमें हम एक एक करके सारे पेज में चीज़ों को देख सकते हैं। ठीक है, गूगल में क्या होता है, जैसे आपने जैसे सर्च इंजन में आप क्या करते हो, एक चीज़ सर्च की, जब आप बैक करते हो तो सारी चीज़ें खत्म हो जाती हैं। तो इस तरह से ये डायरेक्टली प्रोवाइड करता है चीज़ों को। ठीक है, क्रोम क्या करता है, तो चीज़ों को बैक में स्टोर करके रखता है। तो आपके ऑप्शन है Android, Netscape, H T M L और हडूप। ठीक है, तो आपका यहाँ पर राइट ऑप्शन हो जाएगा, यहाँ पर मैं बात करूँ बी ऑप्शन जो दिख रहा है वह सही हो जाएगा, नेटस्केप। ठीक है, ब्राउज़र का और एग्जाम्पल हम लिख लेते हैं, ओपेरा मिनी, जैसे कि मैंने बताया, क्रोम, इंटरनेट एक्सप्लोरर। ठीक है, साथ ही साथ बात कर सकते हैं जैसे कि नेटस्केप भी हो गया, मोजिला फायर फॉक्स, इस तरह से रहता है, इसमें एक फॉक्स का ऐसे बनाया रहता है पीला कलर का। ठीक है, तो ये सारे इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे। नेक्स्ट पे आते हैं, एक ट्रिलियन बाइट्स लगभग एक के बराबर होता है। One trillion bytes is approximately equal to one. आपके ऑप्शन है पेटाबाइट, टी होना चाहिए था, गीगाबाइट, टेराबाइट और किलोबाइट। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका, जो मैं बात करूँ टेराबाइट। ठीक है, क्या बोल रहा है, बाइट्स। बाइट्स क्या होते हैं, तो एट बिट। ठीक है, एट बिट को मिलाकर वन बाइट बनता है। और यही चीज़ बोल रहा है कि जो एक ट्रिलियन जब बाइट होगा उसे हम क्या बोलेंगे तो वन टी बी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वन टी बी। और वैसे वन टी बी क्या होता है तो दस सौ चौबीस G B is equal to one T B होता है, ठीक है। लास्ट आपका क्वेश्चन ऑफ द डे रहेगा कि the is also known as, अच्छा एक एज होना चाहिए था, एज वेब एड्रेस को एक वेब एड्रेस के रूप में भी जाना जाता है। आपके ऑप्शन है L R U, U L L, C option है आर एल यू और डी ऑप्शन है यू आर एल। मैं हिंट्स दे देता हूँ, मैंने अभी कुछ देर पहले ही बताया था कि एच टी टी पी को किस तरह से हम यूज करते हैं और किस में यूज करते हैं, वही इसका राइट ऑप्शन होगा। इसे आप कमेंट बॉक्स में बताओ, ठीक है। बाकी आपको मैं बता दूं कि यहाँ पर जैसे कि मैं बताया कि झारखंड का बुक है और ये खोरठा का बुक है, आपको स्टोर में मिल जाएगा, आप लास्ट टाइम में इस चीज़ को प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। बाकी टेलीग्राम पे आप ज्वाइन कर सकते हो, खोरठा के लिए अलग ग्रुप है और Study4Goals का जहाँ पे सारी नोटिफिकेशन आपको प्रोवाइड होती है और खोरठा का यहाँ पर क्यूज करवाया जाता है, तो वहाँ पर आप कनेक्ट हो सकते हो। बाकी इस ऐप को आप प्ले स्टोर के थ्रू डाउनलोड कर सकते हो और मिलते हैं जल्दी इसके बाकी के जो PYQ के क्वेश्चन बचेंगे उनको देख लेंगे। तो thanks for watching this video.